जिला मैंने इसका नाम रखा, आप तो इसको हर वीडियो में देखते ही हैं। तो दोस्तों इसे मैंने क्यों खरीदा आपको पता है, लोगों के अंदर से इस अंधविश्वास को दूर करने के लिए। एक होम लिजार्ड घरेलू छिपकली पकड़े हैं, जिसका ये जो देखिए पूंछ कट गया है। और ये एक हम गांव में आए हैं जहाँ पे एक बच्चे के होठ में ये जो छिपकली गिरा और बाइट कर दिया है। हे गाइस, जय हिंद, मैं हूं Prakash Yadav और आप देख रहे हैं Snake Saver Prakash Yadav YouTube channel. तो जैसा कि अभी आपने वीडियो देखा, एक बच्चे को उसके होठ में छिपकली ने काट लिया है। देन छिपकली के काटने के बाद क्या हुआ, हम इसी वीडियो में बात करेंगे। तो जो लोग हमारे चैनल में न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अभी तक आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हुए हैं तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर ले, नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है। और आप लोग सपोर्ट करते रहे, काफ़ी अच्छा लगता है। मैं भी इस समाज के लिए लगभग चौदह से सोलह साल से काम कर रहा हूँ, मतलब चौदह से सोलह साल की उम्र से काम कर रहा हूँ, ठीक है। अपना क्या था कि एक शुरू से एक एम था कि समाज के लिए कुछ करना है, समाज के लिए कुछ करना है। तो मैं चौदह से सोलह साल की उम्र से ये काम कर रहा हूँ। तो ये सोलह साल का जब मैं था उस वक्त का वीडियो है जब एक बच्चे के होठ में छिपकली ने काटा था और वहाँ के लोग घबरा गए। ये अपना तोपचाची का ही है, मैं जिस जगह पर रहता हूँ ये विलेज का नाम तोपचाची है। तोपचाची के एक नरकोपी जगह का नाम है, वहाँ पे एक बच्चे के होठ में छिपकली ने काटा था। वहाँ के लोग सब घबरा गए थे और झाड़ फूक तंत्र मंत्र का भी के भी बारे में वो लोग सोच रहे थे कि ये करवाया जाए, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि छिपकली में बहुत ज़्यादा विष होता है और अगर ये काट ले तो इंसानों की मृत्यु होनी निश्चित है। हालांकि ये काटते नहीं है, लोग ऐसा कहते हैं कि ये काटते नहीं है, लेकिन अगर काट ले तो इंसान का मौत होना निश्चित है, सुनिश्चित है। तो आज हम इसी सब्जेक्ट पे बात करेंगे। तो आपसे निवेदन है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन आइकन को प्रेस कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको ये देखने को मिलेगा कि जब मैं 16 साल के उम्र का था तब मुझे एक कॉल आया और मैं उस समय से स्नैक को रेस्क्यू कर रहा हूँ और बहुत सारे जीवों को बचाने में अपना अहम योगदान दे रहा हूँ। तो उस वक्त जैसे ही मुझे कॉल आया मैं उस घर पे पहुंचा, लोगों को काफ़ी समझाया कि छिपकली में विष नहीं होता है, लोग मानने के लिए तैयार नहीं थे। फिर मैंने अपने हाथ में कटवाया, लोगों को दिखाया, फिर तब जाकर लोग विश्वास किए। नहीं तो उन लोगों को लग रहा था कि छिपकली काटा है तो मृत्यु तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो अंधविश्वास दूर करने का प्रयास किया गया था और अब तक देखिए 16 साल के उम्र का था, अभी तो हमारा 19 साल हो गया, 19 साल 6 महीना, तो अभी भी मैं कर ही रहा हूँ और आगे भी बहुत कुछ करना है इस समाज के लिए। और इन दिनों जो है, जो 16 से अभी उन्नीस साल छः महीना हो गया, तीन चार साल में बहुत सारे लोग आ, मेरे कार्य में बाधा डाले हैं, बहुत सारे लोग मुझे गिराने की कोशिश की है, तो उनके लिए भी मैं कुछ शब्द इस वीडियो में कहना चाहूँगा। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देख लीजिए कि मैं किस तरह से, मैं उस समय बोलने नहीं जानता था, मैं कैमरे कैमरे से डरता था, लेकिन फिर भी मैंने कैमरे को फेस किया, जगह जगह पर जाकर वीडियो बनाया, लोगों को जागरूक किया। पहले आप इस वीडियो को देख लीजिए, फिर हम बात करेंगे। और जो भी मैं <laughs> थोड़ा बहुत बैलेंस हमारा बिगड़ रहा था बोलने में, तो आप लोग को कॉम्प्रोमाइज़ करना है, क्योंकि वो तो पहले का था, अभी तो बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं। तो आप पहले वीडियो को देख लीजिए, देन बात करते हैं।
लेकिन इसके काटने से कुछ भी नहीं होता, मैं यही बताने आया हूँ। और मुझे कॉल आया था और उसी इन्फॉर्मेशन पे मैं यहाँ पे आया हूँ। देखिए ये होठ पे काट लिया है, काफी छोटा छोटा होता है, लेकिन हल्का सा स्क्रैच आया उसके होठ पे।
हमारे द्वारा यहाँ पे ग्लव्स का इस्तेमाल इसलिए किया गया है क्योंकि इसके स्केल्स में बहुत वायरस होते हैं। दोस्तों उस समय समझदारी काफ़ी कम था, इसलिए जो है मेरे द्वारा छिपकली को कुछ ज़्यादा ही परेशान किया गया है, लेकिन अब से ऐसा नहीं होगा और मैं आप कभी ऐसा नहीं करता हूँ।
देखिए दोस्तों किस तरह बाइट करता है। देखिए ये इसका दांत देख लीजिए, इसका दांत नहीं होता, ये इसका सिर्फ अपना जबड़ा से पकड़ता है और हल्का सा स्क्रैच कर देता है बस। और ऐसे दोस्तों देखिए ये छिपकली जो होता है ये नॉन वेनमस होता है, बिना जहरीला होता है। काफी लोगों में अंधविश्वास है कि ये जब काट देता है तो इंसान का मौत हो जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है छिपकली सिर्फ भोजन में गिरता है तभी पॉइजनिंग फैलता है, ठीक है। भोजन में जब गिर जाता है तो फूड पॉइजनिंग हो जाता है खाना में, या फिर अगर इसका लेटरिन भी होता है तो वो भी उससे भी वायरस फैल जाता है। और कोई ऐसा बात नहीं है, सिर्फ भोजन में गिरता है तो अगर इसे काटने से कुछ भी नहीं होता। अगर ये काट भी देता है तो कुछ भी नहीं होगा। और ऐसे भी तो हमको दो चार बार छिपकली काट चुका है, पैर वगैरह दे दिया तो दो चार बार पैर में भी काटा है, लेकिन छिपकली में विष नहीं होता। देखिए इसको यहाँ पे होठ में काटा है, थोड़ा सा आप लोगों को दिखा रहे हैं, यहाँ पे सामने लगे दिखा दो। देखिए ये जो इस निचले हिस्से में काट चुका है छिपकली, तो एक टेटनस का सुई हम लोग दिलवा देंगे। और ये छिपकली जो देखिए इसको अभी हम लोग कुछ दूर घर से कुछ दूर में ले जाके छोड़ देंगे। देखिए इसका जो पूंछ है वो एकदम टूट चुका है गिरने के कारण। और ये बच्चे को बहुत तेजी से होठ में ये बाइट किया हुआ था और अभी हम लोग इसको छोड़ देंगे। बस मैं आया था यहाँ पे लोग को इन्फॉर्मेशन देने के इसके काटने से कुछ भी नहीं होता, लोग काफी घबरा गए। और अभी देखिए इसको हम लोग इधर ही छोड़ दे रहे हैं। नहीं कुछ नहीं होगा, छिपकली है, घर पे आता ही है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि छिपकली के काटने से कुछ भी नहीं होता। अगर आप लोगों को कभी छिपकली काट दे तो आप लोग घबराए नहीं और साहस के साथ काम ले, क्योंकि छिपकली में जहर नहीं होता है और किसी भी प्रकार का कोई मतलब डर वाला बात नहीं, सिर्फ भोजन में गिर जाता है तभी फूड पॉइजनिंग हो जाता है। तो मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
तो दोस्तों जैसा कि अभी आपने वीडियो देखा, उस उम्र में जब लोग जब लोगों की पढ़ाई करने की उम्र होती है, खेलने कूदने की उम्र होती है, तब मैंने भी वो सब किया है। लेकिन वो सब करने के साथ साथ मैंने समाज सेवा का भी काम किया है। बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी प्राउड फील होता है। आज मेरे मम्मी को, मेरी दीदी को, मेरे भाई को, वो लोग जब कहीं से गुजरते हैं तब आ, आ, लोग कहते हैं कि ये प्रकाश का प्रकाश का भाई है, प्रकाश की दीदी है। तो काफ़ी सुनने में अच्छा लगता है कि मेरे नाम से भी लोग जाने जा रहे हैं, मेरे नाम से ये गांव जाना जा रहा है, मेरे नाम से एक दिन शहर और राज्य और देश भी जाना जाएगा। बस इसी एम के साथ मैं काम कर रहा हूँ। तो बस आपसे निवेदन होगा कि आप हमें सपोर्ट करते रहें, जहाँ तक होगा मैं समाज के लिए करूँगा। तो देखिए ये यहाँ पे मैं अंधविश्वास को दूर करने का काम किया था। देखिए छिपकली जो होता है वो उसमें किसी भी प्रकार का कोई विष नहीं पाया जाता है लोगों, लेकिन लोगों में इतनी भ्रांतियाँ फैली हुई है, इतनी अंधविश्वास फैली हुई है कि मैं क्या ही बताऊँ। मुझे भी लगभग छः से सात साल पहले छिपकली काट लिया था यहाँ पे, तो थोड़ा सा जो है ना स्क्रैच आ गया था। तो पापा मुझे भी रात में जो है झड़वाने के लिए ले गए थे, झाड़ फूक करवाने के लिए। तो वहाँ पे मैं जैसे ही गया तो तांत्रिक ने बताया कि इससे इसके शरीर में जो है बहुत ज़्यादा विष फैल गया है। तब क्या हुआ कि वो तांत्रिक था, वो ब्लेड से काटा मेरे हाथ को और उसके बाद क्या किया कि चूना लगा दिया खून में, खून निकल रहा था वो चूना लगा दिया, बहुत ज़्यादा जलन होने लगा। वो मुझे बताया कि रात भर सोना नहीं है। भाई मैं रात भर जगा रहा, ठीक है, अब तो नींद तो आ ही रही थी, लेकिन अब क्या ही बोलूँ, जगा रहा। फिर वो कुछ पैसे लिए। फिर जब मैंने इसके बारे में पढ़ाई किया, मुझे जब जानकारी मिली तब पता चला भाई साहब छिपकली में तो किसी भी प्रकार का कोई विष होता ही नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर ये खाने में गिर जाए तो इससे फूड पॉइजनिंग हो जाती है, है ना। तो आ, आप लोग को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अगर इसका जो लैट्रिन होता है आ, वो हमारे खाने में गिर जाए तो इससे फूड पॉइजनिंग हो जाता है। और दूसरा आ, ये अगर काट ले तो कुछ भी नहीं होगा। अगर ये छिपकली भी गिर के मर जाएगा ना तो जाहिर सी बात है फूड पॉइजनिंग हो ही जाना है खाना में, क्योंकि कच्चा मांस किसी भी तरह का कोई भी गिर जाए खाने में तो उससे फूड पॉइजनिंग हो जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना, अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको डॉक्टरी सलाह लेना है, ना कि झाड़ फूक तंत्र मंत्र के चक्कर में पड़ना है। तो आप जो ये देख रहे हैं ये अपना पेट है गॉडजिला, मैंने इसका नाम रखा, आप तो इसको हर वीडियो में देखते ही हैं। तो दोस्तों इसे मैंने क्यों ख़रीदा आपको पता है, लोगों के अंदर से इस अंधविश्वास को दूर करने के लिए। आपको तो पता ही हमारा उद्देश्य इंसान को सांपों से तथा सांपों को इंसानों से बचाना है, लेकिन अब हर तरह के एक्टिविटीज़ में हमारा ध्यान जा रहा है। जहां तक हो पा रहा है मैं समाज के लिए कुछ ना कुछ करने की कोशिश कर रहा हूं। आए दिन नए नए वीडियोस लेकर आ रहा हूं ताकि हमारे समाज से जो अंधविश्वास है वो दूर हो सके। <laughs> ये अपना जो है बहुत ही फेवरेट जीव है अपना, मैं ये पेट है, मैंने गॉडजिला इसका नाम रखा है। और इसे मैं हर रोज़ फल सब्जी और फूल खाने को देता हूँ, ये मस्त है। ये देखिए अभी सिर पर चढ़ के बैठ गया है। तो ये वीडियो बनाने का उद्देश्य बस दोस्तों यही था कि छिपकली में किसी भी प्रकार का विष नहीं होता है, ठीक है। ये काट ले तो घबराना नहीं है। जो मैंने वीडियो में टाइटल डाला है तो बस इसलिए मैंने ये टाइटल डाला ताकि आप इस वीडियो को वॉच करें और आपके अंदर से अंधविश्वास दूर हो। तो आपसे निवेदन करें कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों जो लोग मुझे गिराना चाहते हैं, गिरते हुए देखना चाहते हैं या फिर गिराने में लगे हुए हैं, क्योंकि 16 साल की उम्र से जो 14 साल की उम्र से मैं ये काम कर रहा हूँ, अभी 19 साल 6 महीना हो गया। इस बीच जो है बहुत सारे कांटे <laughs> सामने आए हैं जो लेकिन कुछ हमारा बिगाड़ नहीं पाए। लेकिन मैं उनके लिए दो पंक्ति कहना चाहूँगा कि तुम्हारी साजिश से कुछ नहीं होगा, मेरी नीयत मेरा मुकाम रोकेगी। कि तुम्हारी साजिश से कुछ नहीं होगा, मेरी नीयत मेरा मुकाम रोकेगी। और वादा रहा इस दुनिया से, जिस दिन मरेंगे उस दिन मौत भी सलाम ठोकेगी। तो दोस्तों और एक पंक्ति मैं कहना चाहूँगा, इतना रिस्क वाला मैं काम करता हूँ, हर वक्त जान जो है वो हमारी हथेली पे होती है, कब पता नहीं कब सांप काट ले या फिर कब क्या हो जाए। लेकिन फिर भी इसको लेकर मैं एक पंक्ति कहना चाहूँगा, तुम्हारी साजिशों से तो मैं रुका नहीं, अब क्या तुम मुझे चुंबक लगाकर खींचा करोगे। अजित तुम्हारी साजिशें तो फेल हुई, अब क्या तुम मुझे चुंबक लगाकर खींचा करोगे। मैं तो घर से अलविदा कहकर निकला हूँ, तुम कब तक मेरा पीछा करोगे। तो भाई कर लो पीछा, मैं तो घर से अलविदा कहकर निकला हूँ। जीना भी है इस देश के लिए, इस समाज के लिए, और मरना भी है इस देश के लिए, इस समाज के लिए। तो चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो आप लाइक करके अपना एक प्यारा सा comment करें, और मैं तो comment सारा देखता ही हूँ बस, और रिप्लाई भी करता हूँ। तो चलिए सपोर्ट कीजिए एक समाज सेवी को, है ना। बहुत अच्छा लगता है आप लोग इतना ज़्यादा सपोर्ट किए, यहाँ तक पहुँचाएँ, और आगे भी सपोर्ट करते रहिए। ऊंचाइयों तक आप लोग को ही ले जाना है, और मैं बस समाज के लिए कार्य करता रहूँगा, आपके लिए करता ही रहूँगा। और ये बहुत ही प्यारा है, और इसको लेकर मैंने इसलिए वीडियो बनाया दोस्तों कि इस तरह के जीवों को लेकर जो भी अंधविश्वास है, जो भी डर है, वो दूर हो सके। देखो कहाँ चढ़ गया है, ओ भाई साहब, अरे हाय। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कभी भी छिपकली काट ले या सांप काटे तो घबराए नहीं। अगर कोई दिक्कत होती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं प्राथमिक उपचार भी बताऊंगा, और ताकि आपकी जान बच जाए, आप सही सलामत हॉस्पिटल पहुंचे अगर विषैला सांप काटा है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।